नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपकी अपने इस चैनल पर। दोस्तों, बिहार में जो शिक्षक बहाली चल रही है उसको लेकर एक बहुत बड़ी खबर आ रही है सामने, और ये जो खबर है ये है अवैध अभ्यर्थियों को हटाने की मांग से संबंधित। आप जानते हैं कि बिहार में जो शिक्षक बहाली चल रही है काफ़ी बड़ी प्रक्रिया है और इसको लेकर कई प्रकार की धांधली सामने पहले भी आ चुकी है और अब भी ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं। तो इसी को लेकर एक संगठन है बिहार राज्य टीटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ, जिन्होंने कि अवैध अभ्यर्थियों को हटाने की मांग की है। इनके जिलाध्यक्ष नंदकिशोर शर्मा ने प्रेस बयान जारी कर बिहार प्राथमिक शिक्षक नियोजन 2019-20 में शामिल किए गए दूसरे राज्यों के बीटीसी डीएलएड अभ्यर्थियों के अवैध रूप से जाति आवासीय बनाकर नियोजन के लिए आवेदन पत्र जमा किए हैं, वैसे अभ्यर्थियों को चिन्हित कर नियोजन से उन्हें बाहर करने की मांग की है। प्रेस बयान में लिखा है कि हम बिहार राज्य के प्रशिक्षण प्राप्त डीएलएड अभ्यर्थी हैं, हमारे साथ साथ अन्य राज्यों के अभ्यर्थी भी बीटीसी तथा अन्य प्रशिक्षण प्राप्त कर इस नियोजन में आवेदन जमा किए हैं, जिसमें यूपी के अभ्यर्थी बीटीसी प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं, जो कि बीटीसी के विज्ञापन पत्रांक दिनांक यहाँ पर आप देख सकते हैं संख्या के अवलोकन से स्पष्ट होता है, लेकिन वही अभ्यर्थी बिहार राज्य के आवासीय व जातीय प्रमाण पत्र संलग्न कर नियोजन के विभिन्न कोटियों में आरक्षण का लाभ लेने की कोशिश में है, जो कि विधि सम्मत नहीं है। तो जिस प्रकार से फर्जी जाति आवासीय बनाकर नियोजन में आवेदन दिए गए हैं, ऐसे अभ्यर्थियों को चिन्हित कर उन्हें आवेदन प्रक्रिया से बाहर करने की मांग उठाई जा रही है, जो कि बिल्कुल सही है। इसी तरह की और भी अपडेट्स आपको मेरे इस चैनल पर मिलती रहेगी। बस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलेंगे दोस्तों हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।